अगर आप चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी सारी नोटिफिकेशन आप तक आती रहे Hello Everyone, स्वागत आपका हमारी इस चैनल जिसका नाम है Government Exams Fundda CDS1 2020 के लिए Krunt Affairs की सीरिस चल रही है आज इसका रहेगा पार्ट 19 बहुत ही जादा important पार्ट रहने वाला है अगर आपने पहले 18 पार्ट के नहीं देखे या फिर जो most expected questions के 4 पार्ट अपलोड किये थे वो नहीं देखे तो playlist में जाकर देख सकते हैं इसके इलावा जो बाकी playlist में बनाई गई है चाहे history की हो, economics की हो अगर आपने उन में से कोई lecture अभी तक नहीं देखा तो देख लेना क्योंकि वो आपके CDS के लिए बहुत ही जादा जरूरी है इसके इलावा अगर आपको mocks चाहिए हो guidance notes तो आप इस नंबर पे WhatsApp करके हमारा bet join कर सकते है Krunt Affair का एक mocks कल launch होने वाला है तो बहुत ही जादा जरूरी रहने वाले हैं ये mocks क्योंकि जिस तरह के questions आपको पूछे जाएंगे उसी तरह के questions इन mocks में हमने डाले है ताकि आपकी practice भी हो सके और कोई चीज जो है छूटे ना तो चलिए बिना देर के हम शुरू करते हैं part 19 तो चलिए देखते हैं Joint Working Group to suggest ways for more effective implementation of the centers अयूशमान भारत परधान मंत्री जन अरोगे योजना was formed under तो देखिए पहली चीज तो ये थी कि अयूशमान भारत परधान मंत्री जन रोगे योजना जो है इसके एक साल अभी सेप्तंबर में ही complete हुए थे तो इस वज़ा से ये पहले ही news में रहा दूसरी चीज एक Joint Working Group बनाया गया है उसको chair कौन करेंगे, head कौन करेंगे तो देखिए वो करेंगे दिनेश अरोडा जी तो इस तरह के कोशन जो है आपको CDS में देखने को मिल सकते है आपने मुझे ये बताना है कि ये scheme क्या है क्योंकि अब तक तो एक साल हो चुका है तो इस scheme के उपर directly कोशन आना थोड़ा मुश्किल है लेकिन क्योंकि अभी एक साल भी हुआ है इसके उपर अभी अभी इसका one year completion था और बहुत ही बड़ी health scheme है और उसमें एक ये point जरूर mention हो सकता है कि ये जो joint working group अभी अभी बना है इसको head कौन करेंगे आगे देखते हैं अकवासी crypto currency called as learning coin has been launched by तो देखिए ये नाम याद रखना इससे पहले मैंने आपको बताया था कि Libra crypto currency आएगी वो किसकी है वो है facebook launch करेगा 2020 में facebook, libra और इसको confuse मत करना ये जो learning coin है crypto currency ये launch करेगा world bank, imf के साथ मिलकर और इसकी कोई भी monetary value जो है नहीं रहेगी सिरफ data collect करने के लिए समझने के लिए इस वज़ा से learning coin इसके नाम से ये आपको पता लगना है learning यानि कि इस technology को समझने के लिए ही world bank और imf जो है इसको launch करेगा याद रखना है learning coil world bank और imf और जो हमारा libra crypto currency है वो facebook दोनों ही चीज़े बहुत ज़्यादा important है याद रखनी है तो चलिए चलते हैं आगे तो चलिए देखते हैं consider the following statements regarding pneumonia तो देखिए pneumonia की वज़ा से सबसे पहले जो हमारी infection होती है infection हो सकती है या फिर दोनों lungs में infection हो सकती है pneumonia के कारण अब देखिए recently sans a campaign अभी अभी क्या हुआ एक sans campaign जो है launch किया गया अब इसके पूछे जाने के chances इसलिए भी है क्योंकि air pollution काफी news में रहता है तो अगर आपने sans के बारे में नहीं पढ़ा होगा तो आप pollution से इसको relate कर सकते है जहां पर गलती लगने के बहुत सारे chances है इस वज़ा से आपने सबसे पहले तो इसकी full form याद रखनी है कि sans की full form क्या है तो देखिए social awareness and action to neutralize pneumonia successfully तो पहले आपको full form पता होनी चाहिए कि sans campaign launch किया गया किस वज़ा से pneumonia की वज़ा से अभी अभी जिन बच्चों की उमर 5 साल से कम होती है हजार बच्चों के पीछे जिनकी उमर 5 साल से कम है लगभग 37 बच्चे जो है इंडिया में उनकी death हो जाती है 5 साल से पहले और उन 37 में से लगभग 5 से 6 बच्चे जो है वो pneumonia की वज़ा से pneumonia से ग्रस्थ होते है जिनकी वज़ा से उनकी death होती है तो अब ये mortality rate जो है इसको नीचे लाया जा सके इस वज़ा से ये जो campaign है ये launch किया गया है तो पहली चीज़ clear हो गई अब पहली statement recently science a campaign aimed at reducing child mortality was launched to combat pneumonia तो ये बिलकुल ठीक है कि pneumonia का जो mortality rate है चाइल्ड का 5 साल से कम बच्चों का उसको कम किया जा सके इसी वज़ा से ये awareness campaign जो है launch किया गया है दूसरी चीज़ बहुत जादा important है pneumonia तीनों से हो सकता है bacteria से भी virus से भी और हमारा fungi से भी तो ये आपने चीज़े याद रखनी है fungus, bacteria और virus तो दूसरी statement भी है बिलकुल ठीक और pneumonia जो है एक दूसरे से फैल भी सकता है इसके किटानू जो है फैलते है असानी से तीसरी चीज़ क्या इसकी अभी तक कोई भी vaccine नहीं है इस disease से लड़ने के लिए तो ऐसा नहीं है अभी भी इसकी काफी oral medicines जो है available है जो इससे लड़ सकती है easily तो पहली statement थी ठीक, दूसरी है ठीक, तीसरी है गलत, answer होगा option B, one and two only, full form याद रखनी है social awareness and action to neutralize pneumonia successfully तो चलिए चलते हैं आगे, अब आगे चलते हैं, अब देखी ये जो news है न इसको तो आप star mark कर लीजिए और महारतन companies जो है, महारतन companies जो है उनका criteria भी पढ़ लेना और महारतन companies कितनी है, कौन कौन सी है ये भी पढ़ लेना और ये जो question है, ये question star mark कर लीजिए, most important question है और directly आपको ये जा सकता है, answer इसका रहेगा नुमालीगर refinery, लेकिन है क्या, देखिए अभी अभी क्या हुआ, हमारा भारत petroleum, corporation limited जो है, BPCL है, उसकी dis investment कर रही है हमारी government, union cabinet, इन्होंने ये अप्रूव कर दिया था, अब है क्या दिक्कत कि पहली बात, कि ये dis investment जो है, privatization जो है, ये क्यों क कर रही है, देखिए सरकार के इस वक्त पास जो है, पैसे नहीं है, liquid cash नहीं है, इस वजा से वो dis investment कर रही है, ताकि उनके हाथ में पैसा हो, इसको अगर आप compare करना चाहे, तो इस तरह से compare कर सकते हैं, जैसे किसी के पास बहुत सारी जबीन है, लेकिन जो cash है, वो उसके पास उतना नहीं है, तो अगर उसको cash चाहिए, तो वो क्या करेगा, अपनी एक जमीन बेज देगा, और उससे cash ले लेगा, अब ये जो privatization or disinvestment सरकार कर रही है, इस वजा से, क्योंकि इनके पास liquid cash नहीं है, अब इनकी disinvestment अगर करेंगे, उसके बदले में इनको जो है, पैसा मि अपना deficit जो है, वो पूरा कर पाएंगे, तो पहली चीज ये, कारण जो हमारी महारतन कंपनी है, अब पहली चीज कि भारत Petroleum Corporation Limited जो है, ये एक महारतन कंपनी है, अब इसकी disinvestment हो रही है, तो ये already बहुत जादा बड़ी बात थी, अब पहली चीज ये हो गई, महारतन कंपन कंपनी के बारे में आपने सर्च आउट करना है, और मुझे नीचे बताना है, अब भारत Petroleum Corporation Limited के नीचे भी काफी कंपनी है, जिसके शेर जो है, भारत Petroleum Corporation Limited के पास है, उन में से एक refinery है, नुबाली गर, नुबाली गर refinery, और ये कहां पर है, ये है हमारे असम में, अब दि Petroleum Corporation Limited की disinvestment होती, तो automatically इसकी भी disinvestment हो जाती, इसकी भी privatization हो जाती, लेकिन काफी protest हुआ, जिसकी वज़ा से ये जो disinvestment हो रही है, इसमें से नुबाली गर refinery को अलग रखा गया है, और नुबाली गर refinery का PSU status जो है, वो उसी के पास रहेगा, बहुत बड़ी बात है, ये ज तो हमारा Assam Accord था 1985 का sign हुआ था, उसमें एक clause था, जिसके तहन नुबाली गर refinery जो है, ये बनाई गई थी, जिसकी वज़ा से ये काफी protest हुआ, लोगों के sentiments जुडे हुए है इसके साथ, जिसकी वज़ा से इतनी बड़ी disinvestment से इसको अलग रखा गया है, नुबाली गर refinery को अलग रखा गया है, तो पहली चीज, clear हो जानी चाहिए, कि BPCL की privatization हो रही है, दूसरी चीज, इसमें से नुबाली गर refinery को अलग रखा गया है, और उसके stake जो है, वो PSU रहेगी, वो government के अंडर रहेगी, तो ये चीज आपने ध्यान में रखनी है, और नुबाली गर refinery refinery जो है हमारी, ये सबसे जादा paraffin wax जो है, बनाती है इंडिया में, सबसे जादा paraffin wax जो है, यही refinery के द्वारा बनाया जाता है, तो सारी चीज़े आपको clear हो गई, तो चलिए चलते हैं आगे, आगे देखते हैं, consider the following statements about recently released report on road accidents in India 2018 by Ministry of Road Transport and Highways, तो देखिए, Ministry of Road Transport and Highways ने ये report published की, तो बहुत जादा important report है, अब लगबग 5 लाख accidents जो है, road accidents जो है इंडिया में हर साल होते हैं, जिन में से 1.5 लाख लोग जो है, बहुत ही जादा बुरी तरह से injured होते हैं या उनकी death हो जाती है road accidents में, अब इसका main reason क्या है, main reason इस report में बताया गया है, over speeding, यानि की जिन cases में, road accidents में, जिन लोगों की death होती है, उनमें से 65% का reason क्या होता है, over speeding, तो पहली चीज, इसके इलावा, अगर हम overall world में देखें, तो 11% जो death होती है, वो इंडिया contribute करता है road accidents की वज़ा से जो death होती है, उसमें इंडिया 11% contribute करता है, जो की बहुत ही जादा बड़ा नमबर है, अब पहली statement है ठीक, दूसरी चीज, तामी लाडू और उत्तर परदेश रिमेन accounted for the highest number of road accidents and death on account of road accidents, ये भी ठीक है, सबसे जादा accidents जो है, वो तामी लाडू और उत्तर परदेश में ही हुए है, पहले नमबर पे है तामी लाड सबसे जादा death होती है, किसकी वज़ा से, हमारे road accidents की वज़ा से, और उत्तर परदेश है second पर, तो दोनों ही चीज़े हैं मिलकुल ठीक, ये report बहुत जादा important थी, किसने publish की ये भी आपको पता होना चाहिए, पहला point भी है ठीक, दूसरा point भी है ठीक, answer होगा option C, both 1 and 2, तो च केजिए, जल्दी मिलूगा अपनी अगली वीडियो के साथ, जय हिंद,